Hey guys एक बार फिर साथ सब भी मिस्टर व्यास कंदर स्वाग्थ तो ये iस चैनल का पहला वीडियो है कि आप domain name को कैसे free में बाय कर सकते हैं domain name को कैसे discounted price में बाय कर सकते हैं और सबसे important चीज आपको किस ताइप का domain name की blogging की website के लिए बनाना चाहिए बहुत सारे लोगों की कमेंट से तो मैंने सोचा कि अभी जो special sales चल रहे हैं उसमें क्यों ना आप इसीज का advantage उठाएं तो वीडियो के अंतक बने रहीएगा क्योंकि बहुत सारे special discount promo code भी मैं आपको देने वाला हूँ जिसकी help से आप domain name को free में claim कर पाएंगे तो वीडियो के अंतक बने रहेगा लेकिन अगराइस अगर आप हमारे चैनल पर नए और सीखना चाहते हैं ऐसी ही blogging से related कुछ unlimited tips आपका established blog बनाना चाहते हैं make sure आप इस चैनल के साथ जुड़े रहे हैं सब्सक्राइब करना ना बूले लाइक करना ना बूले क्योंकि अगर आप मेरे एक वीडियो को लाइक करते हैं तो आपको हजारों ऐसे best content के वीडियो लिखने लगेंगे यूट्यूब के अंदर जिससे आप आपकी blogging की जड़ रहा है दिवाली का special sale तो make sure कि आप इस चीज को claim करें और वो जो साइड है guys particular है वो है Hostinger पे तो आपको यह particular special link है ending with MR व्यास आपको इसको type करना है जैसे इसको type करते है आप Hostinger के home page पे चले जाते हैं जैसा कि मैंने बहुत सार beginner को recommend किया है Hostinger is one of the best and most affordable hosting company for a beginner to start your WordPress blog लेकिन अच्छा खासा domain भी buy कर पाएंगे तो कैसे claim करना है इसी के बारे में यह वाला video है तो चले guys जैसे आप Hostinger के side पे आते हैं जैसे आपको domain के section के अंदर जाना domain checker पे click करना है domain checker पे click करते हैं आप special page पे आ जाते हैं वहाँ पर चल रहा है दिवाली का sale और सबसे पहले मैं आ आपको domain name की price as low as 49 rupees से लेकर के आपको 600 रुपए तक मैं पूरे एक साल का domain मिल जाता है अभी यहाँ पर आपकी choice होनी चाहिए कि आप किस type का domain name buy करें जिससे आप पहले decide करें कि आपको किस type का domain buy करना चाहिए और remember guys तो अगर आपका blog है तो guys आपको सबसे important चीज ध्यान रखने है कि आप अगर hosting buy करें यह ना करें आपका domain name होना चाहिए क्योंकि domain name आपकी identity है और आपका name जिंदगी में एक बार रखा जाता है तो make sure किजिएगा कि आपका domain name भी आप assurity के साथ में buy करें ना कि कोई blogspot.com के साथ चले जाए तो custom domain में आपको definitely buy करना है next important part guys is domain name दो type के होते एक को gtld एक को cctld बोले जाता है gtld मतलब generic top level domain जैसा कि .com commercial websites होती है .edu educational websites होती है .org organizational websites होती है और .info informational websites होती है .net .network websites होती है तो यह क्या एक industry को belong करने वाले domain name होते है similarly guys कुछ domain name होते हैं जो किसी country specific और regional specific होते हैं जैसे कि इंडिया के लिए .in हो गया australia के लिए .au हो गया France के लिए .fr हो गया UK के लिए .co.uk तो इनको बला जाता है cctld country code top level domain तो आपको concert type का buy करना चाहिए अगर guys आपका blog अगर आप worldwide audience को target कर रहे है my suggestion is go with .com अगर आपका blog local country oriented है my suggestion is go with .in लेकिन अगर आप अगर आपके पास लेकदम budget नहीं है very limited फिर भी मैं कहूंगा कि आप custom domain buy करें इसके अंदर आप next choice लेके जा सकते है .online जिसकी costing is just 49 rupees for an year यह एक alternative हो सकता है आपके .com का okay तो यह तो बात होगी different types of domain चले आपके domain को कैसे claim करना है सबसे पहले बात करेंगे कि जिससे discounted price में आपको मिल जाए तो दिवाली sell के अंदर special discount चल रहा है और मैंने जितने भी sites पे compare किया तो guys .com हमेशा एक premium domain type है तो जितने भी register है closely similar price में आपको देंगे लेक और वो जो domain है जिसको हम buy करेंगे तो उसका process क्या होगा okay guys तो सबसे पहले यहां पर आपको type करना होगा वो domain name जो actually आपको buy करना है तो चले guys मैं मेरे साब से यहां पर कुछ भी बाया एक नाम एंटर कर देता हूँ मान लीजिए कि मैंने type किया kirtishvyaasidea.com तो यह particular domain name को मैं search करूँगा यह check करेगा कि जितने भी registrar है क्या वहाँ पर यह domain name available है या नहीं है अगर नहीं है तो अलग से alternative आपको दिखाएगा अगर है तो अलड़ी आपको बताएगा इसको add to cart में add कर देजेए साथे साथ guys आप देख सकता है इसकी pricing कहीं नहीं के 600 रुपीस foreign year रहेगी एक बार आपको pay करना एक साल के बाद में renew करना है और अगर आप low price के इंदर जाना जाए तो guys आप देख सकता है यहां पर और भी suggestions है मैं शाहूंगा कि आप .online के साथ में जाए अगर .com नहीं buy करना चाहते है आपके पास budget नहीं है तो guys यह 49 रुपीस per year के हिसाफ से चले guys मैं इसको चाहता हो तो मैं simply add to card पे click करूँगा यह मैं वो process बता रहा हूँ जिसके help से आप discounted close to 49 rupees के अंदर आपको domain मिल जाएगा लेकिन अगर आप .com के साथ में जाना चाहते है तो आपको 602 rupees with GST apply होगा तो simply इसको verify करेगा और यह आपके card के अंदर add होगा इसके बाद तो guys continue to card पे click करना है तो automatically यह आपके checkout window पे चला जाएगा जहां पर आपको दिखाएगा कि आपका particular domain कितने duration के लिए है अगर आप इसको one year के लिए रखना चाहते है तो आपका pricing यह है अगर इसको बढ़ाना चाहते है two years के लिए तो guys देख सकते है अलग से आपको discount मिलना start ह जाएगा two year पे जैसे click करता है guys automatically price में changes आएगा आपको 1908 rupees के अंदर आपको 2 साल के लिए domain name मिल जाएगा लेकिन हम चाहते है कि initial इसको one year के लिए करें मैंने इसको one year के लिए अगर इसको मैं INR को UST में convert करो तो कहीं नहीं करीं यह जो domain है वो हमें less than $10 के अंदर मिल जाता ह है तो चले हम यहाँ पर टाइप करते हैं 725 आप देशिकता है 9.8 डॉलर के अंदर आपको पूरा एक साल का domain मिल जाता है simply आपको यहाँ पर आना है checkout पे क्लिक करना है payment window पे पे जो भी करना वो करना और आपको domain name आपका available हो जाएगा और इससे minimum price में शायद ही आपको at present कही पर currently मिल पाएगा so it's your choice कि आप किस तरीके से कितने duration के लिए इसको बाय करना चाहता है पहला तरीका चले गाइस दूसरा तरीका कि कैसे इस domain को free में claim करना है जैसा कि मैंने बताया गाईस की hosting is well known for providing a hosting तो अगर आप इसका hosting का कोई plan purchase करेंगा तो आपको domain name free में मिलेगा लेक आपको इसको पहले select hosting plan पर जाना है और इसके बाद आपको simply click here to see all features पर जाना है इससे क्या होगा कि इसके जितने भी hosting plan उसको visible हो जाएंगे आपको थोड़ा सा इसको up करना और देख सकते हैं इनके 3 plan है single premium और business हम बात करेंगे single और premium की अगर premium web hosting लेते तो आपको multiple websites का hosting मिल जाता है आप जितने भी website host करना चाहे होतना और साथ ही साथ आपको thousand rupees का free का domain मिल जाता है तो guys एक तरीका तो आपका यह है कि आप simply इसको add to cart करके hosting purchase करें अगर आप really में अभी जून रहे है कि hosting कहां से purchase करो तो वहां से free में आपको domain मिल जाएगा दूसरा तरीका guys वह हमारे पास single web hosting single web hosting के अंदर आपको guys free का domain नहीं मिल रहा है तो चलिए अभी बात करते है कैसे free में claim करना है guys इसके लिए आपको एक promo code use करना है MRVYAS MRVYAS के promo code को use करने से आपको 7% का discount मिलेगा तो चलिए बताते हैं इसको कैसे claim करते हैं simply guys add to cart के अंदर करना वो promo code को आप यहां पे पर आते हैं तो आपको automatically दिख रहा है कि हमें single web hosting for an year आपको 2800 rupees में और यह 602 इसको 12 months में reduce करेंगे तो हमारा overall price यहां पर हमें दिखाई देगा मतलब कि अभी आपको 2000 rupees के अंदर वन यह की hosting along with वन यह का free domain मिल जाता है तो इस तरीके से promo code के help से भी आप free में domain claim कर सकते हैं और दूसरा तरीका गाईस अगर इस hosting के plan की बजाए अगर आप इसका दूसरा hosting का plan जैसे कि अगर आप premium का use करते हैं तो वहां पे जो overall price बनके आत चुका है अभी हम क्या करेंगे गाईस यह जो hosting का plan इसको change करेंगे और चलेंगे गाईस उस hosting के next वाले plan के अंदर वो है हमारा shared web hosting तो अब यहां पर हम premium web hosting को अगर plan के अंदर add करते हैं क्योंकि यहां पर आपको domain name totally free हो जाता है तो इसको free को आपको कैसा use करना गाईस आप सकते हैं यहां पर premium web hosting already add हो चुका है मैं इसको remove कर दूँगा क्योंकि मुझे अभी domain वैसे भी free में मिलने वाला है single web hosting में buy नहीं करने वाला हूं मुझे domain की भी जरूरत नहीं है और इसी के साथ में next वाले section के अंदर आऊंगा वह premium hosting इसको 12 month के लिए set करूंगा और same promo code को apply क करूंगा तो मुझे 3000 rupees में unlimited website with one year of free domain मिल जाएगा अगर मैं इस promo code को use करता हूं simply आपको यहां पर simply check out पे click करना है और जैसे आप check out पे click करते है तो automatically आप आपके domain को buy कर पाएंगे and that is a simple process through which you can claim a free domain है तो I hope guys आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आया तो इस channel को subscribe की कीजिए वीडियो को like कीजिए सारे links में description में देता है और जैसे कि आपको पता है और जैसे ही आप अगर इसमें से कोई भी hosting purchase करते तो आप उसकी invoice copy मुझे forward कीजिए जिसकी help से आपको मैं $50 worth का free blogging course का promo code भेजूँगा तो वो भी आप additional advantage उठा सकते हैं आपकी blogging learning के लिए I hope कि आपको पसंद आया हुआ अगर आया तो सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को like कीजिए और comment करके अपना opinion बताना मत बुलेगा आज के लिए फिर मिलेंगे वीडियो के लिए तब तक के लिए जैन जै भारत